हालो गाइज वेल्कम बेक तो माई चैनल हैम सुरेका बागरी और वाचिंग सुरेका किचन यूटूब चैनल तो फ्रेंड सर्दी आने ही वाली है अक्टूबर आ चुका है और आज हम बनाएंगे सर्दियों के लिए पॉस्टिक लड्डू आज के लोग बहुत ही ज्यादा ह करते हैं तो वह लोग भी इस लेडू को खा सकते हैं क्योंकि मैं इनको बिल्कुल हैल्दी बनाऊंगी तो इसके लिए आमे क्या कर चाहिए यह आपको बता देते हूं अगर आप इस रेस्पी का फायदा उठाने चाहते तो पूरा वीडियो जरूर देखेगा तो इसके लि लिए स्टार्ट करते हैं रेसिपीट तो सबसे पहले फ्लैक्सीड को ड्राय रोस्ट करेंगे बिलांगी के भूलना इसे हमें और मगज को भी भूल लेंगे जब तक इन से चटकने की आवाजना आ जाए जिस तरह तरह तिल में आती है बिल्कुल उसी तरह है और यह हमारे खर भूजे के बीजे यह कुछ जल्दी ही भून जाते हैं तो इनको ज्यादा नहीं भूलना हलका सा सिर्फ आधा एक मिनट के लिए भूलना है और फ्लैक्सीड को थोड़ा टाइम लगेगा भूलने में यह देखे भून चुके हैं इन्हें हम निकाल लेंगे और थोड़ा होने देंगे और ठंडा होने के बाद इन दोनों चीज़ों को हम पीस लेंगे वह देखिए इनको भी पीस लेंगे फ्लैक्सीड को भी किसी तरह और आप एकड़ाई में दो बड़ी चम्मच गी डाला मैंने जो चाय का चम्मच होता है उससे थोड़ा सा बड़ा चम्मच है यह घी ज्यादा नहीं डालेंगे बिल्कुल हेल्दी बना रहे हैं लड़ू अगर आपको कोई हेल्दी शू नहीं है तो आप ज्यादा भी डाल अधिके ब्राउन कर लेंगे आटे को देखिए बिल्कुल ब्राउन करना आम आटे को उसमें द्यान रहे हैं क्योंकि इसमें थोड़ा अटा कच्छा बीच में रह जाता है वो नहीं रहना चाहिए बिल्कुल भी आप दूसरे पैन में हम दो चम्मच गी डालेंगे उसमें गॉंद को फ्राई कर लेंगे यसे तो यह ट्रडिशनली गॉंद को डीफ्राई किया जाता है लेकिन आम क्योंकि इनको हैल्थी बना रहे हैं इसलिए कम खी यूज कर रहे हैं ज़िटना हो सके तो सिर दो चम्मच गी डाल कर मैंने गॉंद को रोस्ट कर लिया हग से साइड कर लेंगे रखते हैं और इस पचले रखे लें इन सारे डिराइफ्रूट को फ्राई कर लेंगे कोकोनट की काजू किस्तर बादाम और अपने लैक्सीड का पिसा हुआ चूरा इसमें डाल देंगे साथ इसमें डाल देंगे मगज इनको मैंने इसलिए पीछ लिया क्योंकि बच्चे ज्यादा पसंद नहीं करते हैं जब उनको किसी चीज में नको खाने के लिए देते तो वह निकाल देते हैं साइड पे इसलिए इसलिए पीस लेंगे तो अच्छा रहेगा अब इसमें डाल देंगे गुड़ को मैल्ट नहीं कर रहे हैं ऐसे डालेंगे क्योंकि सारी चीज अब हमारी गर्म है इसमें ही अपने हाप मैल्ट हो जाएगा और चाचली बनाने से लड़ो हमारे हार्ड भी हो जाते हैं और इससे बिल्कुल सॉफ्ट बनेंगे तो ऐसे य अब इसमें डाल देंगे एक चुमच इलाइची आदा चमच काली मेच और एक से दो चमच सोट पाउडर ग्राई जिंजर पाउडर इसको कहते हैं सुखी विद्रक उसका पिसा हुआ पाउडर और एक पड़ा चमच सिनेमन यानिकी डाल चीली पाउडर तो इसको चीजों क टर्मी अच्य थे पाउडर चनदा इसे can album फिट्रल मिक्स कर लेंगे उसकों तो ऊंची तरह कर लेंगे अब कोंड हमारा उचकाय थंडा हम इसे अमम मिक्स कर लेंगे को उससे तरह कर लेगिए यह लुड़ा का मेसर इसseits पार लगेगा और यह हो जाने के बाद सारे ड्रेव फ्रूट को साटे में मिक्स कर देंगे सारी चीजों को चितरे मिला लेंगे अब यह थोड़ी घर भी है इसलिए मैंने सिर्फ थोड़ी से अमाउंट में यह बनाएं जब आप इसे सर्दी में बनाएं तो यही सारी चीज आप डबल या ट्रिपल अमाउंट में भी मना सकते हैं और गोंद अभी मैंने बिल्कुल थोड़ा लिया आप चैसे मैंने एक कट लेंगे और आजकल करोना में से विहानक बिमारी चल रही है तो यह लड़ू इम्मूनिटी बूस्टर के रूप में भी आपके रक्षा करेंगे बच्चों के लिए बहुत ही पॉस्टिक है बड़ों के भी बहुत ही पॉस्टिक है इन्हें किसी कंटेनर में डालके रख ली बच्चों को दूद के साथ रोज एक लड़ू दे दीजिए तो बहुत ही उनके लिए पॉस्टिक है तो फ्रेंड्स अगर आपको में रेस्पे पसंद आईए तो इसे लाइक शेर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए यह बिल्कुल फ्री है चैनल क नहीं रेस्पे के साथ तब तक के लिए बागाए स्टे हों स्टे सेफ आप